हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम Sultan है। आज आपको Diamond Grading में आरबीसी कट के डायमंड में कितने भाग रहते और उसके नाम क्या है और ड्राइंग कैसा करना वो बताऊंगा। आरबीसी कट का full form round brilliant cut है। ये मार्केट में 95% डायमंड आरबीसी कट में मिलेंगे। Rest of 5% diamonds different different cuts में आपको मिलेंगे, उसको फैंसी कट कहलाता। आरबीसी कट में 57 और 58 फैसेट्स रहते। आरबीसी कट में आपको साइड व्यू में देखने पर तीन भाग दिखेंगे। ये ऊपर जो भाग है ऑरेंज कलर का, उसको क्राउन कहलाता है, यहाँ से यहाँ तक। और नीलम के रंग में जो भाग है उसको गर्डिल कहलाता। जो ब्राउन कलर का नीचे का भाग है उसको पेविलियन कहलाता और सेंटर लास्ट पॉइंट को क्यूलेट कहलाता। ये साइड व्यू में आरबीसी कट के भाग है। अब क्राउन में ऊपर की तरफ से देखने पर क्या-क्या भाग दिखेंगे देखेंगे। आरबीसी कट में ऊपर से देखने पर क्राउन में आपको ये भाग दिखेंगे। येलो कलर में जो भाग दिख रहा उसको टेबल कहलाता, उसको लग के है सो ग्रीन कलर के भाग, उसको स्टार फैसेट कहलाता। नेक्स्ट नीलम रंग में जो भाग है उसको काइट फैसेट कहलाता। जो रेड कलर के भाग है उसको अपर गर्डिल फैसेट कहलाता। एक गर्डिल के ऊपर रहने पर अपर गर्डिल फैसेट कहलाता। पेविलियन के तरफ के भाग को देखेंगे, जो ग्रीन कलर के भाग है उसको लोअर गर्डिल फैसेट कहलाता और रेड कलर में जो भाग है उसको पेविलियन मेन फैसेट कहलाता और जो सेंटर कलर सेंटर में वाइट है उसको क्यूलेट कहलाता। क्यूलेट प्रेजेंट रहने पर आरबीसी कट में 58 फैसेट कहलाते, क्यूलेट नहीं रहने पर आपको 57 फैसेट कहलाता। अब डायमंड का ड्राइंग कैसा करना सीखेंगे। फर्स्ट एक क्राउन के तरफ के भाग का ड्राइंग करेंगे। सरफेस राउंड करिए और सेंटर में एक स्क्वायर डालिए। नेक्स्ट ड्राइंग में और एक एक स्क्वायर क्रॉस करके डालिए। जब आपको टेबल और स्टार फैसेट ड्रॉ हो जाते।
नेक्स्ट जो स्टार फैसेट से गर्डिल तक है वहाँ तक एक लाइन डालिए और इधर स्टार फैसेट से भी इधर डालिए। पूरे काइट फैसेट रेडी। और काइट फैसेट के बीच में ये ऊपर के लाइन से डालने पर आपको अपर गर्डिल फैसेट्स भी रेडी हो गए। ये डायमंड के क्राउन में रहते सो भाग है। एक टेबल, आठ स्टार फैसेट्स, आठ काइट फैसेट्स, सोलह अपर गर्डिल फैसेट्स है। पेविलियन के तरफ ड्राइंग देखेंगे। फर्स्ट एक सर्किल डालिए और सेंटर में एक पॉइंट रखिए और उससे सीधी सी लकीर ऊपर से नीचे तक ड्रॉ करिए। नेक्स्ट ड्राइंग में फिर एग्जैक्टली 90 डिग्रीज में आप और एक एक लाइन लीजिए। नेक्स्ट ड्राइंग में दो लाइनों के बीच में क्रॉस करते हुए एक लाइन लीजिए। नेक्स्ट ड्राइंग में आप इधर से क्रॉस करते हुए इधर एक लाइन लीजिए। लेने के बाद हर एक लाइन के ऊपर डॉट लीजिए क्यूलेट के नज़दीक और दो लाइनों के बीच में गर्डिल के तरफ सेंटर में पॉइंट्स लीजिए। ये डॉट्स और ये गर्डिल के डॉट्स से लाइन अलाइनमेंट में सीधा ड्रॉ करिए। जब आपको पेविलियन मेन फैसेट ड्राइंग मिल जाएगा। देखिए, फाइनली आपको इस प्रकार का ड्राइंग आएगा। लोअर गर्डिल फैसेट 16 है और पेविलियन मेन फैसेट्स 8 है, क्यूलेट 1 है। पूरे मिलाए तो 58 फैसेट्स आरबीसी कट में इधर मिलेंगे। इस वीडियो को सब्सक्राइब करिए। ये वीडियो आपको 4c Gem Testing Lab और जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट हैदराबाद इंडिया की सौजन्य से रिलीज़ किया गया है।